और इस तरीके से publicity दे रहे हैं ये न्याय पत्त भारत जोडो यात्रा और भारत जोडो न्याय आत्रा के समय जो हमारे नेता जो इस यात्रा का नेत्रतु कर रहे थे राहूल गन्दी जी और अलग-अलग नेता जिसमें कौंग्रेस अधियक्ष भी शामिल थे इन्होंने यातरा में भाग ली दोनों यातराओं में भाग ली और इस यातरा के दोरान जो समाज के अलग-अलग वर्गों से उनकी मुलाकात हुई चरचा हुई जनता की चिंता वो सुने जनता की अशानी को उनने देखा और उसी के आधार पर ये न्याय पत्र बना क्योंकि बिल्कुल साफ हो गया था कि पिछले 10 साल में जो प्रधानमंत्री की नियत है और प्रधानमंत्री की नीतियां है उससे बेरोजगारी बड़ी है, मेंगाई पर कोई काबू नहीं ला पाए हैं और आर्थिक विशमताएं हमारे समाज में पिछले 100 सालों में इतना उस तर पर पहुंचा है जो पिछले 100 सालों में देखा नहीं गया और ये ही तो हमारे मुद्दे हैं भारत जोड़ो न्याय आत्रा के समय हमने बार बार कहा, राहुल जी ने बार बार कहा, कॉंग्रेस द्यक्ष ने बार बार कहा कि नारी न्याय, युवा न्याय, किसान न्याय, श्रमिक न्याय और हिस्सेदारी न्याय, ये पांच न्याय हमारे चुनाओ के रणनीती तै करेंगे और इन पांच न्याय को लेकर हमने 25 गैरेंटियां भी दी हैं और तीन तारिक से आठ करोड पडिवार को सारे देश में ये गैरेंटी कार्ड हमारे नेता और हमारे कारिकर्टा बांटने में लगे हुए है तो ये हमारा एक सकारात्म के जंडा था और है और रहेगा क्योंकि हम जंटा के मुद्दों पर ये चुनाव लड़ना चाहते हैं बेरोजगारी, महंगाई, बढ़ती हुई आर्थी कश्रमताये हमारे संविधान पर आक्रमन हमारे संगीर धांचा पर आक्रमन हमारे लोगतांतरिक संस्थाओं पर आक्रमन यही तो मुद्दे हैं पर प्रधान मंत्री पिछले कुछ दिनों से 400 पार 400 पार के नारव छोड़ दिया है और अपनी 56 इंच की छाती को मोधी की गारंटी मोधी की गारंटी बोलने आप भी छोड़ दिया है और इतने भौकलाएं गए हैं इतने परेशानी में हैं इतने पीडित हैं कि वो अभी नए भाषा का इस्तिमाल कर रहे हैं दुरूविकरन हमेशा उनका हत्यार रहा है पर इस बार जिस भयंकर तरीके से खुले आम दुरूविकरन की भाषा इस्तिमाल कर रहे हैं और जिस तरीके से वो जूट पहला रहे हैं मैं समझता हूँ जरूरी है इसका खंडन करना और मैं सिर्फ तीन या चार तो कॉंग्रेस के वरिश्मेता जैराम रमेश इसकर प्रेस कॉंफिरेंस कर रहे हैं उन्होंने कहा कि जिस तरह से जो कॉंग्रेस का न्याए पत्व है उसमें तमाम वो बाते कही गई हैं जिस बख